अज की वीडियो में मैं आपको मुसली की पूरी जान करी दूंगा और इसकी पहचान कराओंगा जिहां दोस्तों मुसली ऐसी ताकत वर जड़ी बुटी है जो सरिर की Immunity consider की तरह काम करता है और सरीर की कमजोरी दूर करके सरीर को पलिष्ट बनाता है बलवान बनाता है ताकत से भर देता है यह पौश्टिक गुणों से बरपुर होती है दोस्तों सरीर को पुष्ट और ताकत वर बनाने के लिए कई प्रकार की आउसदिया होती है उसमें अस्वगंदा, मुसली, सतावरी, काउच बीज, आधी, मुख्य है उनसे भी सरीर को ताकतवर पुष्ट और इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए रमक आउसती है मुसली जहां दोस्तों मुसली दो प्रकार के होती है सपेद मुसली और काले मुसली सपेद मुसली पर सपेद रंके पुस पलगते है और काले मुसली पर पीले रंके पुस पलगते है तो दोस्तो पहचान लिजिए इस प्रकार का होता है मुसली का पोधा जंगलों में ये खुब उत्पन होती है इसकी सबजी बनाकर लोग खाते है ये सिर्फ वर्षारुत्यू की सुरुवात में ही उत्पन होते हैं बाद में एक से दो महने के बाद अपने आप लुप्त हो जाती हैं सिर्फ कंध ही बचता है दोस्तो मुशली के मूल सीथे, मोटे और बेलनाकार होते हैं बाहर से ये काले दिखाए देते हैं तथा अंदर को तोड़ने पर सपेद रंका और मांसल होता है इसके अलावा ये मूल कहीं तंतुव वाले होते हैं दोस्तो दोनों प्रकार की मुशली के गुण दर्म थोड़े अलग होते हैं सबसे पहले जानते हैं काले मुशली के गुण दर्म के बारे में इन में से काले मुशली स्वाद में मधूर थोड़ी तीखी और गर्म होती है ये पच्चने में बाहरी पिछल वात और पित को ये धातू बढ़ाने वाली दा, स्रहम, और रख्त दोस तथा अर्ष को मिटाती है। दुस्तो नतर जो मुशली का कंद वाजिकारक होता है। ये सकति बढ़ाने वाला मुत्रल, बल कारक, रसायन और रख Спाण करता है। ये अर्ष और मवासिर में परम हितकारिक तथा रखत दोसों को दूर करने वाला और सुक्र को बढ़ाता है। इसके अलावा डायाबिटिस के मरिज भी इसका उपयोग कर सकते हैं। ये सरेर की दुरमलता को नश्ट करता है, कामला और पीलिया को दूर करता है और स्वास रोग में भी लाबकारी होता है। ये दस्त मिटाता है, नेत्र रोग का समन करता है और जोडों में होने वाला दर्द और कमर दर्द को दूर करता है। दोस्तों सफेद मुशली के कंद के हम भात करें तो ये स्वाद में मिठा, स्थमभक, कामुतिजना को पढ़ने वाला और कप मिठाता है इसकी प्रकृती ठंडी होती है इसका सेवन करने से बल की उरुती होती है और मुत्रक खुल कर आता है दोनों प्रकार के मुसली मुत्रवर्चक होती है ये मुत्रक को बढ़ाती है इसके कंद और पंचा को पाने में उबालकर कुछ दिनों तक सेवन करने से मुत्रक की जलन मिठती है और मुत्रक खुल कर आता है दोस्तो इस प्रयोग से पत्रे में बहुत फाइदा होता है तथा किड़नी की गंद की दूर होती है और किड़नी को बल मिलता है दोस्तो पेट के दर्द में काले मुश्ली का चुल्ण 102 ग्राम की मात्रा में और 500 मिली ग्राम दाल चिनी का चुल्ण मिला कर सेवन करने से पेट का दर्द दूर हो जाता है दोस्तो मुश्लिक के मूल के चुल्ण को दूद के साथ कुछ दिनों तक रोजाना सिवन करने से विर्य के दोस्त दूर होते हैं और काम सकती बढ़ती है इसके कंद के 2-4 ग्राम चुर्ण में मिश्री मिलाकर रोजाना खाने से सिग्रपतन और विर्य विकार के दोस्त दूर होते हैं इसके अलावा मुश्ली के 2-4 ग्राम चुर्ण को गाय के घीमे मिलाकर रोजाना खाने से विर्य पुष्ट बनता है और बढ़ता है दोस्तो सास्त्रों में मुसली को परम भाजी करन अवसदी माना है मुसली के चूर्ण के साथ समान मात्रा में गिलोई का साथ, कौँचबीच, गोकुरू, सेमल और आउला इन सब को मिलाकर सरकरा और गीर तथा दूद के साथ मिलाकर रोजाना खाने से काम सक्ती बढ़ती है और नपु संक्ता मिठती है दोस्तों पूरुसों की साथ-साथ महिलाओं के लिए भी मुस्ली बहुत पाइदेमंद होती है सपेद मुस्ली के 1-2 ग्राम कंद चूर्ण का सेवन रोजाना करने से महिलाओं में सपेद पानी की समिश्या मिठती है इसके अलावा सपेद मुशली के चुर्ण को 2-4 ग्राम की मात्रा में लेकर उतन ही मिश्ट्री के साथ दूद के साथ रोजाना सिवन करने से स्तनपान कराने वाले महिलाओं का दूद बढ़ता है